5G Network launch होने के बाद अच्छे से पहतर goal और connectivity का ग्यास लगाया जो रहा था वो यूजर्स को नहीं मिल रहे हैं बहुत से यूजर्स, call, drop और network संबंधी तीसरी समस्याओं की शिकायत करते रहती हैं और एसी में Department of Telecommunication ने DRAI से सक्त कदम उठाने के यकार हैं बताते चुने आपको कि D.O.T. ने ये कदम यूजर्स के feedback के माद उठाया है call drop, call quality जैसे मुटो पर दिपार्टमेंट में लोगों से feedback लिया था और इस मामले में एक अज़कारी ने जानकारी के लिए का Telecom Regulatory Authority of India ने 17 परपरी को Telecom Operators पर साहत एक बैठक मिलाई है और इस बैठक में service quality को बेहतर करने और नॉम्स के review 5G के लिए वैंच मार्क और टेलिकॉल्स पर पाचित होगी और इस कदम का मक्सद टेलिकॉम service quality को बेहतर और call drop के समस्चा को तूर करना होगा और अभी तक भारत की 300 से ज़्यादा शहरों में 5G service के शुमात हो चुकी है और इसके बाद भी लोगों को बेहतर call quality नहीं मिल रही है 5G launch होने से बहने चर्चात लीकिन नहीं network के आने से consumers को ना सिर्फ बेहतर speed मिलेगी बलकि users को बेहतर call और connectivity भी मिलेगी अक्टूबर में 5G services launch जी और HR ने चुनिंता शहरों में अपने service को लाइब भी कर दिया है लेकिन users को अभी भी connectivity और call drop की समस्या से चुचना पर रहा है